क्वेश्चन नंबर 19 में जब जाओगे तो सिर्फ और सिर्फ ये क्वेश्चन नंबर 19 एक रूल्स को दिखा रहा है। अगर वो रूल आपको पता है तो क्वेश्चन एकदम इजीली बनेगा। interest on drawings के लिए हम लोग कुछ रूल पढ़े थे, interest on Drawing से रिलेटेड और interest on capital से रिलेटेड। interest on capital से रिलेटेड हम एक रूल पढ़े थे कि अगर Partnership Deed साइलेंट है तो किसी भी partner को उसके capital पर interest नहीं मिलेगा। जितना इस क्वेश्चन का प्रॉब्लम है हम सबको सिर्फ वही डिस्कस कर रहे हैं, इधर उधर और कुछ नहीं। अगर Partnership Deed, ध्यान से सुनना जो बोल रहे हैं, अगर Partnership Deed नहीं किया गया तो किसी भी partner को उसके capital पर interest नहीं मिलेगा। पढ़े थे हम लोग। इसके साथ ही साथ कॉमा, अगर Partnership Deed किया गया तो मिलेगा कि नहीं मिलेगा? तो उस केस में partner को capital पर interest मिलेगा। पढ़े थे ऐसा हम लोग। लेकिन कब मिलेगा? तो जिस साल, जिस वर्ष फर्म को profit हुआ है उस साल मिलेगा। कहने का मतलब कि अगर फर्म को profit हुआ है और interest on capital लिखा हुआ है तो देना है, आ लॉस हुआ तो देना है क्या? तो नहीं देना है। लेकिन ये क्वेश्चन क्या कहता है कि फर्म को अगर लॉस हुआ है और फिर भी आपको capital पर interest देने के लिए कहा गया, तब क्या करोगे? कह दे आपको बाई फोर्स, कह दे नहीं देना है, लॉस हुआ तब भी देना है, तो क्या करोगे? रूल्स देखोगे? तो हम उस केस में रूल नहीं देखेंगे, क्योंकि हम रूल तो पढ़े हैं कि profit होगा तो interest on capital देना है, लॉस होगा तो interest on capital नहीं देना है। तो यह रूल नहीं लगाना है। मेरे क्वेश्चन में मेरे से फोर्सली अगर यह कहा गया कि लॉस के केस में भी आपको interest on capital अगर आपको देना है तो हम इसको बोलते हैं चार्ज ऑन profit. इसका नाम हो जाता है चार्ज ऑन profit. ठीक है, तो यहां देखो चार्ज ऑन profit और चार्ज ऑन एप्रोप्रिएशन दोनों में डिफरेंस होता है। चार्ज ऑन एप्रोप्रिएशन जहां बोलेगा इसका मतलब कि profit होगा तो देंगे, profit नहीं हुआ तो नहीं देंगे। लेकिन अगर बोलते चार्ज ऑन एप्रोप्रिएशन नहीं, चार्ज ऑन profit अगर कह दे, अगर एप्रोप्रिएशन वर्ड कहता है चार्ज ऑन एप्रोप्रिएशन, जैसे ही आप क्वेश्चन नंबर 19 पढ़ोगे ना तो 19 नंबर से पहले जब आप बुक में हेडिंग देखोगे तो उसके हेडिंग में देखिए लिखा हुआ होगा चार्ज ऑन profit, लिखा हुआ ना। चार्ज ऑन profit का मतलब होता है कि हम उसको पीएनएल अकाउंट से एडजस्ट कर रहे हैं, एप्रोप्रिएशन नहीं मान रहे, मतलब profit हो चाहे लॉस हो तुमको देना ही पड़ेगा।
अब इसमें होगा क्या चेंज? चेंज यही देखने के लिए मिलेगा कि देखिए interest on capital हम देते, अगर profit होता तो profit क्या होता, घट जाता। मान लीजिए सौ रुपया profit हुआ, उस पे दस रुपया अगर हम interest on capital दे दिए तो सौ रुपए से profit घटकर कितना हो गया, नब्बे हो गया, और बचे हुए नब्बे रुपए को हम आपस में क्या करेंगे, बांट लेंगे partner लोग। लेकिन मान लीजिए कि नब्बे रुपए का profit नहीं हुआ, नब्बे रुपए लॉस में थे हम, और लॉस मतलब नब्बे रुपए हम ऑलरेडी लॉस में, लॉस मतलब पैसा है ही नहीं। अब पैसा नहीं है तो नब्बे रुपया partner लोग ला के भरता उल्टा, और पता चला कि दस रुपया interest on capital loss अगर है हमको तब भी देना है, तो वो लॉस पहले से माइनस में है, और दस रुपया अगर और लाना पड़ जाए तो लॉस बढ़ जाएगा कि घट जाएगा? समझ रहे हो बात को? यानी profit अगर है उसमें से interest on capital अगर हम दे रहे हैं तो मेरी profit को वो क्या करता है, घटा देता है। लेकिन हम ऑलरेडी घटे हुए हैं, बोलता है तब भी दो, तो वो और आपके लॉस को क्या करेगा, वो बढ़ा देगा। तो ध्यान रखना है, profit में interest on capital देने से profit घट जाता है, लेकिन लॉस अगर है, हम खुद ही नीचे हैं, अब कितना नीचे करोगे, है ना। और अगर फिर भी हमको पैसा देना पड़े तो फर्म के partner को पैसा और लेके आना पड़ेगा, तो लॉस क्या होगा, उल्टा और बढ़ जाएगा। तो profit के केस में interest on capital मेरी profit को घटा देता है और लॉस के केस में उल्टा क्या करता है, बढ़ा देता है लॉस को। बस एक थ्योरी मालिक है इस क्वेश्चन में, बाकी ये क्वेश्चन बहुत आसान है, इससे ज्यादा कोई टिपिकल उलझेगा नहीं आप। देखो जरा, देखते हैं मेरे बात को क्यों मानोगे। कह रहा आर्यन और अरोड़ा दो partner है, sharing profit and loss in the ratio five is to three. Five is to three का मतलब फाइव बाई एट और थ्री बाई एट है। There fix capital एक अप्रैल दो हजार उन्नीस छह हजार और इसका है अस्सी, छह है यहाँ पे साठ होगा, देखना साठ हजार है ना, टाइपिंग मिस्टेक है, साठ हजार होगा। बोला capital को फिक्स रखना है, एक तारीख को साठ हजार था, इसका capital अस्सी हजार था, ओपनिंग capital दिया हुआ, पहले देखते जाओ, पहले सॉल्व क्या करना उसको देखना, हाँ ऐसा नहीं कि हम पढ़ते जा रहे हैं पढ़ते जा रहे हैं, पहले सॉल्व क्या करना वो देख लो। करा they agree to allow interest on capital बारह परसेंट पर एनम, साल में बारह परसेंट ब्याज दिया जाएगा और capital तो दिया हुआ तुम्हारे पास। बोला है and to charge interest on drawings at the rate पंद्रह परसेंट पर एनम, और ड्राइंग्स पर interest कितना लगाना है ध्यान रखना, capital पर interest बारह परसेंट, ड्राइंग्स पर interest पंद्रह percent. The profit of the firm for the year ending इकतीस March before all above adjustment were rupees twelve thousand six hundred, बारह हजार छह सौ रुपए का profit हुआ।
The drawings made by the Arun 2000 और अरोड़ा कितना 4000, ड्राइंग्स दिया हुआ है। तो पहले इंटर, अब पहले interest निकाल लो। सोचो जरा सा कि इसमें हम interest कैसे निकालेंगे। कितना पैसा निकाला 2000, कितना ब्याज था 15%। कब निकाला, कोई टाइमिंग आपको पता है ड्राइंग्स का? तो 2000 का 15%, ये 4000 का 15% तो निकालेंगे, लेकिन ड्राइंग्स में अभी हम लोग बहुत सारा कंडीशन पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे? तो एक कंडीशन हम ड्राइंग्स में और पढ़े थे कि पैसा बिगिनिंग है कि मिडिल है कि एंड है कि क्वार्टर है कि मंथली है, कुछ बोला तो कब निकाले पैसा टाइम ही पता नहीं है। जब समय निश्चित ना हो, कोई पता नहीं कि हम पैसा कब निकाले, बस इतना पता है कि पैसा विड्रॉ हुआ है, लेकिन विड्रॉ कब हुआ है पता नहीं, तो ऐसे में उसको एवरेज माना जाता है, नहीं 6 मंथ माना जाता है। यानी इस पर interest कैसे निकालोगे, 2000 का कितना परसेंट, 15%, और कितने महीने के लिए, 6 मंथ के लिए, तो सिक्स बाई ट्वेल्व करिएगा याद से। इसमें भी 4000 का 15% 6 महीने के लिए, तो interest on drawings दोनों का निकल जाएगा, याद करते जाइएगा अमाउंट। इस पे क्या निकलेगा, 12%, इसका जो capital है उस पर interest निकल जाएगा। निकालना क्या है वो देखो, बोला prepare profit and loss appropriation account, हम आपको फॉर्मेट समझा चुके हैं पीएल अप्रोप्रिएशन। बोला of Arun and Arora, show the calculation clearly, calculation भी दिखाना। देखो जब भी एग्जाम में ध्यान रखिएगा, जब भी आपको ऐसा लिखा रहेगा ना शो द कैलकुलेशन क्लियरली, मतलब अच्छे से ध्यान रखिएगा कि एग्जाम में जो चीज आप रफ करते थे उसको आप अपने क्वेश्चन के सामने दिखाइएगा, वो आंसर का पार्ट है। क्यों? अगर ये पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट है, मान लीजिए कि अगर ये 6 नंबर का क्वेश्चन है, तो profit and loss appropriation account आप अच्छे से बना दो, एकदम सब परफेक्ट है, फिर भी आपको 4 नंबर मिलेगा, क्योंकि एक्चुअल में आपको इस क्वेश्चन में एक चीज नहीं बनाने बोला, 2 आइटम बोला बनाने के लिए। इसलिए ध्यान रखिएगा, हम लोग एग्जाम में बोलते हैं हाँ हम तो पूरा बना के आए थे लेकिन पता नहीं मेरा नंबर कहाँ कट गया, क्योंकि नंबर कटा नहीं सर, आप नहीं जानते उन चीजों को, है ना। बोलते होंगे आप हम पूरा 90 बना के आए थे, 70 आया, तो 70 में 20 गया कहाँ, जाने का चांस यहाँ है सर कि इस क्वेश्चन में आपको 2 चीज बनाने बोला, लेकिन एक पे आप फोकस किए, दूसरे वाले पे ध्यान ही नहीं दिए। क्वेश्चन में आपको क्या बोला, prepare profit and loss appropriation account, तो एक तो यहां हो गया, और दूसरा आप इस चीज को गौर ही नहीं किए कभी। क्या बोला, शो द कैलकुलेशन क्लियरली, जो कैलकुलेशन है उसको भी शो करो, दिखाओ।
आप इस अकाउंट को तो बना लिए, इस अकाउंट को दिखाए, हाँ हो सकता है कि आप बुद्धिमान व्यक्ति हैं, सारा कैलकुलेशन आप मन में कर लिए, यहां बोला ना दिखाने के लिए, मन में तो आप Profit and Loss Appropriation भी बना सकते थे, तो डायरेक्ट आंसर लिख दोगे क्या? अकाउंट बना के शो करोगे नहीं करोगे? तो आप बुद्धिमान कितने ही क्यों ना हो, अगर आपको कैलकुलेशन दिखाने के लिए बोला गया है तो चुपचाप वहां कैलकुलेशन दिखाइए, क्योंकि कहीं ना कहीं उसमें भी मार्क्स अलॉट होता है, क्योंकि स्टेप मार्किंग चल रहा है। तो अगर ये छह नंबर का क्वेश्चन जानते हैं, इसको चेक करके चार मिलेगा, और अगर हम कैलकुलेशन नहीं दिखाए तो जाने अनजाने मेरा दो नंबर गया और हमको पता भी नहीं चला। आपको लगेगा हम तो पूरा बना के मेरा आंसर भी मैच किया। समझ गए बात को? चलो आगे बोला आपसे इसी में, the interest on capital will be allowed, interest on capital दिया जाएगा even if the firm incurs a loss, यदि फर्म को लॉस हुआ हो तब भी हम interest on capital दे के रहेंगे, चाहे जो हो जाए दे के रहेंगे। ऐसे क्वेश्चन बोला। अब देखिए जैसे ही इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो इसका सॉल्यूशन सबसे पहले आप Profit and Loss Appropriation account बनाएंगे। Profit and Loss Appropriation में सबसे पहले आप यहां क्या लिखते थे, बाई पीएल अकाउंट मतलब प्रॉफिट, और अगर लॉस होता तो टू पीएल लॉस। प्रॉफिट देखिए तो क्वेश्चन में कितना दिया था, बारह हजार छह सौ का प्रॉफिट दिया हुआ था। इसी साइड में आपको याद होगा कि हम interest on drawing चार्ज करते थे, अरुण भी है और अरोड़ा है, ठीक है, दो partner हम उसको ए वन ए टू कर दे रहे हैं, आप अरुण अरोड़ा समझ लीजिएगा। अरुण का ड्राइंग्स दो हजार, उसका कितना परसेंट, पंद्रह परसेंट, और यहां सिक्स बाई ट्वेल्व एक सौ पचास, इसका कितना था चार हजार, पंद्रह परसेंट इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व कितना, तो यहां सिक्स बाई ट्वेल्व क्यों किए, क्योंकि ड्राइंग्स का डेट हमको पता नहीं था। जब डेट नहीं मालूम है तो ना शुरुआत मानते हैं ना मिडिल मानते हैं, तो ना एंड मानते हैं। हम लोग क्या मान लेते हैं, मिडिल। अब मिडिल वाले में कितना निकलता है, सिक्स बाई ट्वेल्व। इसके बाद इस साइड में हम लोग क्या लिखते हैं, to interest on capital, Arun और अरोड़ा दो लोग हैं। एक का capital कितना था, साठ हजार, दूसरे का अस्सी हजार। कितना बोला था मालिक? बारह परसेंट। क्या इसमें भी छह महीना लगा दोगे? नहीं। क्यों? क्योंकि capital, ये जो capital दिया हुआ है ये कब का दिया हुआ था? ओपनिंग का दिया था। तो शुरू से लेकर लास्ट तक capital हम पूरा यूज करते हैं। इसका मतलब इस पे interest कितना हो जाएगा? साठ हजार का बारह परसेंट, सात हजार दो सौ और नौ हजार छह सौ। हम दोनों को जोड़ के लिख सकते हैं या फिर हम लोग अलग-अलग भी कर सकते थे। हाँ, कितना आ जाएगा? सोलह हजार आठ सौ। तो ये खत्म हो गया मेरा। अब हम पहले इस अकाउंट को क्लोज करेंगे और देखेंगे कि मेरे पास इतना पैसा profit है भी या नहीं। पहले वो तो देख ले, क्योंकि पैसा बचेगा तो हम partner को भी बचते। अब पैसा बचा कि घट गया पहले वो तो देखो। बारह हजार छह सौ और तीन सौ, नौ सौ और ये एक सौ पचास, मतलब कुल मिलाकर कितना है आपके पास? तेरह हजार पचास रुपया आपके पॉकेट में है। मतलब इनकम के नाम पर तेरह हजार पचास है, जबकि आपको देना कितना है, यानी एक्सपेंसेस फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सपेंसेस क्या है आपके लिए ज्यादा है और इनकम क्या है, कम है। इसका मतलब लॉस हो गया। तो जैसे हम profit को बांटते थे वैसे ही हम इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, लॉस को बांट लेंगे, बस डिस्ट्रीब्यूशन उल्टा साइड होगा। तो ये सोलह हजार आठ सौ पहले लिखिएगा क्योंकि खर्च ज्यादा है, जो ज्यादा उसी का अकाउंट पहले क्लोज होगा। सोलह हजार आठ सौ को हम यहां बांटेंगे और इस सोलह हजार आठ सौ में इन सबको तेरह हजार पचास रुपया क्या कीजिएगा, माइनस कर दीजिएगा। कितना आएगा?
तीन हजार सात सौ पचास।
तीन हजार सात सौ पचास रुपये। क्या आया, profit की लॉस? तो यहां लिखिएगा by loss transferred to partners capital account में ट्रांसफर करते थे, लेकिन यहां capital account में ट्रांसफर नहीं करना है क्योंकि क्वेश्चन में आपसे बोला गया था कि capital are fixed, बोला था ना। जहां capital को फिक्स रखने बोल दिया जाए तो बस एक चीज चेंज करना है कि यहां partners capital नहीं लिखना है, पार्टनर्स क्या लिखना है, करंट अकाउंट में ट्रांसफर करना है, ध्यान रखिएगा। Capital अगर फिक्स रखने के लिए कहा गया तो यहां करंट अकाउंट लिखोगे, आप capital के बारे में कुछ भी मेंशन नहीं किया तो फिर चुपचाप capital लिखोगे, ठीक है। फिक्स रखने बोला गया तभी हम करंट लिखेंगे। अब यहां क्या करोगे, अरुण और अरोड़ा के बीच में इसी तीन हजार सात सौ पचास रुपए को क्या कीजिएगा, बांट दीजिएगा। इसका रेशियो दिया हुआ था ना, three is to five, five is to three क्या था, फाइव इज टू थ्री मतलब फाइव बाई एट और थ्री बाई एट, जो भी आएगा यहां बांट करके उसको लिख दीजिएगा। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर कितना हो गया था, 19। उम्मीद करते हैं।